सोशल मीडिया पर अश्लील वीडियो भेजकर जान से मारने की धमकी देकर छेड़छाड़ करने वाले आरोपी के खिलाफ उमरेड पुलिस स्टेशन में मामला दर्ज किया गया। मामले की भनक लगते ही आरोपी फरार हो गया। पुलिस आरोपी की तलाश में जुट गई है। पुलिस सूत्रों से प्राप्त जानकारी के अनुसार पीड़िता 15 वर्षीय उमरेड निवासी कक्षा दसवीं की छात्रा है। कोविड के चलते स्कूल बंद होने से ऑनलाइन क्लासेस के लिए उसके परिजनों ने उसे मोबाइल दिलाया। इस दौरान जून 2020 से सोशल मीडिया इंस्टाग्राम पर आरोपी आसिम खान चांदनी चौक दरगाह के समीप अमरावती निवासी ने झूठी आईडी बनाकर पीड़िता से दोस्ती बनाई। जून 2020 से 30 नवंबर 2021 तक दोनों के बीच बातचीत व वीडियो कॉलिंग का सिलसिला जारी था। आरोपी आसिम खान ने पहले पीड़िता को अपने प्रेम जाल में फंसाकर शादी का वादा भी किया। इस दौरान आरोपी पीड़िता पर न्यूड वीडियो बनाने का दबाव डालने लगा। ऐसा नहीं करने पर उसके परिजनों को जान से मारने की धमकी देकर पीड़िता को वीडियो बनाकर भेजने पर मजबूर किया। वीडियो कॉल के जरिए खुद भी नग्न होकर अपने वीडियो पीड़िता को भेजे। इस बीच कुछ पॉर्न वीडियो भेजकर इस तरह शारीरिक संबंध बनाने अमरावती आने का पीड़िता पर दबाव डालने लगा। पीड़िता के वीडियो अपने मोबाइल में सेव कर उसे बदनाम करने और माता-पिता को जान से मारने की धमकी देते हुए ब्लैकमेल करने लगा। इस घटना के बाद पीड़िता मानसिक रूप से परेशान रहने लगी। अंततः पीड़िता ने सारी हकीकत अपने पिता को बताई। पीड़िता के पिता ने उसी दिन उमरेड पुलिस स्टेशन पहुंचकर आरोपी आसिम खान के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई।